हेलो दोस्तों, आज हम करेंगे अलजेब्रा का पार्ट थ्री। I hope आपको पुराने क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे। अगर नहीं आ रहे तो आप मुझे बता देना, मैं उनका सॉल्यूशन दोबारा दे दूंगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं इस जो है ये वाला प्रैक्टिस सेट। अब इसमें अलजेब्रा क्वेश्चन होंगे। पहले वो सिंपल वाले हो गए थे, थोड़े और ट्रिकी आए, अब एकदम लास्ट में एकदम जो है बिल्कुल लास्ट वाले रह जाएंगे। तो अभी एक दो वीडियो और बनेगी इसकी, फिर अलजेब्रा खत्म। अलजेब्रा थोड़ा बड़ा है, हल्का सा भाई, थोड़ा बड़ा टॉपिक है, इसलिए मेरे को ज़्यादा वीडियो निकालनी पड़ रही है, वरना ये जो पुरानी प्रीवियस वीडियो थी उसी में ख़त्म हो जाता, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन कह रहा है आपका, एक मिनट एडजस्ट कर लेता हूँ। कह रहा है a plus one upon a square की वैल्यू अगर थ्री है तो ए की पावर अट्ठारह, ए की पावर ट्वेल्व, ए की पावर सिक्स प्लस वन का मान क्या होगा। देखिए मैं आपको बताता हूँ, अगर a plus one upon a की वैल्यू, मतलब a plus one upon a का स्क्वायर की वैल्यू अगर थ्री है तो आपको पता है a plus one upon a की वैल्यू क्या हो जाएगी मेरी, रूट थ्री हो जाएगी। और अगर ये रूट थ्री होता है तो मैंने बताई थी कि एक्स की पावर सिक्स की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन होती है। बात समझ में आएगी नहीं? ये बात मैंने आपको पहले बताई थी लेक्चर के अंदर कि ये क्या होती है, माइनस वन होती है। तो उसी तरीके से सॉल्व करेंगे। अब इनका डिफरेंस, जिनका डिफरेंस छः है उनकी वैल्यू वैसे ही जीरो हो जाएगी। इनका डिफरेंस कितना आ रहा है, छः आ रहा है, तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। यहाँ पर एक्स ए की वैल्यू छः है तो क्या मैं इसे माइनस वन रख दूँ, ये प्लस वन हो जाएगा, तो वैसे ही आ गया जीरो, तो उसका हो जाएगा ऑप्शन जीरो, मतलब ऑप्शन सी। अगर नहीं है ये बात समझ में तो सब बता बताता हूँ, तो एक बार देख लो आप। मैंने क्या करा, अगर ए की पावर छः पहले कॉमन ले लेता हूँ, ठीक है, तो क्या बनेगा यहाँ पर, ए की पावर बारह बचेगा और यहाँ क्या बनेगा, ए की पावर छः बचेगा, ठीक है। ये अब आपको पता है ये तो मेरा ए की पावर छः है, ये मेरा हो जाएगा माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे हम तो ए की पावर ट्वेल्व का मतलब क्या होगा, माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन, ठीक है, और ये क्या होगा माइनस वन, तो प्लस वन ये लिखता हूँ प्लस वन और माइनस वन करेंगे तो वैसे ही जीरो बन जाएगा, तो ये जीरो हो गया तो वैसे जीरो हो गया, और ये भी ये, ये क्या मेरा माइनस वन प्लस वन वैसे ही जीरो हो जाएगा, तो उसका आंसर क्या आ जाएगा जीरो, ठीक है। थोड़ा टाइम लगा मैं समझाने में, अभी एक मिनट थोड़ी एडजस्टमेंट सी नहीं हो रही बैठने की, सेटिंग की करता हूँ फिर कराता हूँ मैं आपको, मैं थोड़ा बैठ नहीं पा रहा, मैं कराता हूँ अभी आपको। हम्म, अब ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है यदि, ठीक है, शिवंतर के लिए एक्स, एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स माइनस वन, ये हमारा दे रखा है इक्वल टू जीरो दे रखा है, तो x square plus one upon x square की वैल्यू क्या होगी। ये क्वेश्चन मैं बहुत बार करा चुका हूँ, एक बार दोबारा बताता हूँ। जो ये वाला होता है ना, इसको आप वहाँ भेज दीजिए, तो ये आपका आ जाएगा फोर, एक्स एक्स ही है, ये माइनस है ना, तो यहाँ माइनस वन अपॉन एक्स कर देना, मतलब ये वही है कि एक्स कॉमन लोगे फिर वही चीज़ करोगे तो वही चीज़ है घुमा फिरा के ये, ठीक है। ये, ये वाला जो है इसे भेज दिया करो, ये वाला इधर भेज दिया करो, ठीक है। और आपका ये सिंपल जो ये वाला आ रहा है, माइनस हो चाहे प्लस हो, इसके नीचे एक्स लगा दिया करो, ये आपका बन गया। तो x minus one upon x की वैल्यू क्या गई फोर, हमें क्या निकालना है, स्क्वायर की वैल्यू निकालनी है, तो x square plus one upon x square की वैल्यू निकालनी है, तो चार का स्क्वायर करके मुझे पता है प्लस दो करना पड़ेगा, याद है। तो चार चौके कितना हो गया सोलह, सोलह प्लस दो कितना हो गया अट्ठारह, तो उसका आंसर आ गया अट्ठारह।
अब आप कह रहे होंगे कि यार प्रीवियस क्वेश्चन आ रखे हैं ये, अरे भाई प्रीवियस ही है, मैं क्या खुद से क्वेश्चन बनाऊँ क्या भाई, प्रीवियस ही है, जो आपके एग्जाम में आ रखे हैं वही करा रहा हूँ मैं, और उससे अच्छे लेवल के ही करा रहा हूँ, ठीक है। वही देखो अब सब एक ही पैटर्न घुमा घुमा के घूम रहा है, कभी वैल्यू चेंज कर देगा, कभी दो डाल देगा, कभी चार डाल देगा, कभी एक क्वेश्चन दे देगा, कुछ भी कर देगा। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन डी अट्ठारह, ठीक है। चलो आते हैं अगले पे। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कह रहा है आपका x plus y plus z is equal to zero आपका दे रखा है। तो उसने बोला है कि एक्स स्क्वायर अपॉन में three z, y cube, y cube है, ठीक है, अपॉन में थ्री एक्स जेड और प्लस का जेड, जेड स्क्वायर अपॉन में थ्री एक्स। देखो यहाँ क्यूब दे रखा है, तो क्वेश्चन इसी प्रकार से देगा, क्वेश्चन का कोई मीनिंग होगा, ऐसा नहीं है जैसे मर्जी दे देगा। तो उसकी वैल्यू बताते हैं। देखो पहले आप क्या करो, नीचे कॉमन ले लो। अगर मैं नीचे थ्री एक्स जेड रख दूँ तो यहाँ पर क्या आएगा, अगर एलसीएम लूँगा यहाँ क्या आएगा, एक एक्स आ जाएगा, और यहाँ पर क्या आएगा, एक जेड आ जाएगा, यही होगा। तो ये क्या हो जाएगा, एक्स क्यूब जमा वाई क्यूब तो पहले दे रखा है इसलिए नीचे कुछ करा ही नहीं मैंने, यहाँ पर देखो ऐसे ही छोड़ रखा था, और ये क्या हो जाएगा, जेड क्यूब आ गया। अब आपको पता है अगर a plus b plus c zero होता है, मतलब x plus y plus z अगर ज़ीरो है, तो मुझे पता है कि ए क्यूब जमा बी क्यूब जमा सी क्यूब की वैल्यू क्या होती है, थ्री ए बी सी होती है। अगर a plus b plus c zero है तो उसमें वही चीज़ x plus y plus z क्या दे रखा है, ज़ीरो दे रखा है, तो उस पूरे की वैल्यू क्या हो जाएगी मेरी, थ्री एक्स वाई जेड हो जाएगी। बात समझ में आ रही है। नीचे क्या दे रखा है, थ्री एक्स जेड दे रखा है, जेड से जेड कट गया, एक्स से एक्स कट गया, तीन से तीन कट गया, बचा कितना, वाई। तो वाई कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन सी। तो आपका ऑप्शन सी आंसर है, ठीक है। देखो कितना टफ लग रहा था और कितना आसान निकला, ऐसे ही आएंगे आपके। चलो आते हैं अगले क्वेश्चन पे। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कह रहा है यदि x bracket में two x plus three is equal to ninety और सेवन वाई की power minus one by two plus two y की power minus one by two is equal to y की power one by two, x तथा वाई एक धनात्मक संख्या है, पॉजिटिव है, एक्स स्क्वायर तथा वाई स्क्वायर का मान निकालना है, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर निकालना है। देखो अगर आप इस इक्वेशन को देखो ये वाली, तो आपको इससे सिर्फ एक्स ही मिल पाएगा क्योंकि इससे और कुछ सॉल्व नहीं हो रहा। अगर इसे आप देखो तो आपको क्या मिलेगा, वाई मिलेगा, तो डायरेक्ट आपका एक्स और वाई मिल जाएगा। अगर दोनों के अंदर एक्स वाई होता, भाई इसके अंदर भी अगर एक्स वाई होता और इसके अंदर भी अगर मेरा एक्स वाई होता, तो उसका मतलब एक ये इक्वेशन बन जाती जिसे हमें विलोपन विधि प्रतिस्थापन विधि से सॉल्व करना पड़ जाता, मतलब एलिमिनेशन सब्स्टिट्यूशन मेथड से सॉल्व करना पड़ जाता। तो चलिए पहला करते हैं। अब आपको पता है इसमें कुछ नहीं होना, क्वाड्रेटिक इक्वेशन होगी, या तो आप एज्यूम कर सकते हैं, एज्यूम जैसे कर लो, एक्स की वैल्यू कुछ भी रख सकते हो तो करना, लेकिन वो लंबा पड़ेगा, इससे अच्छा हम सॉल्व कर देते हैं। ये क्या हो जाएगा, टू एक्स स्क्वायर प्लस का three x is equal to कितना हो जाएगा, नाइन्टी। बात समझ में आ रही है ये। अब आप इसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन करेंगे तो कितना होगा, टू एक्स स्क्वायर, ठीक है, प्लस का पंद्रह एक्स माइनस का बारह एक्स माइनस का ninety is equal to zero आपका। बात समझ में आ गई? तो जैसे ही आप इसे क्वाड्रेटिक सॉल्व करोगे तो एक्स वैल्यू आपकी मिल जाएगी छः और एक्स वैल्यू आपकी मिल जाएगी माइनस का पंद्रह बटे दो। इसको तो हमें इग्नोर करना है क्योंकि हमें नेगेटिव लेना नहीं है, तो एक्स वैल्यू होगी छः, तो एक्स स्क्वायर तो मुझे मिल गया छः का स्क्वायर मतलब छत्तीस, ठीक है। अब हमें निकालना वाई, वाई के लिए देखिए क्या करना पड़ेगा, आपको वैल्यू दे रखी है, क्या मैं सेवन अपॉन में वाई की power one by two plus का टू अपॉन में वाई की पावर वन बाई टू कह सकता हूँ इसे, और वाई की पावर वन बाई टू ऊपर तो दे ही रखी है, बेस सेम पावर ऐड है मतलब बेस सेम होता है, नीचे कॉमन आ जाएगा, वाई की पावर वन बाई टू कितना हो गया, सात प्लस दो कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर कॉमन आ गया ना ये, is equal to Y की पावर वन बाई टू। अब इसे यहाँ भेजेंगे तो नाइन इज इक्वल टू क्या आ गया, वाई की power one by two multiply Y की पावर वन बाई टू। अब यहीं पे गलती मत कर देना, वाई की पावर वन बाई फोर मत करना, क्योंकि जब बेस सेम होता है, ये बेस सेम है तो पावर ऐड होती है, तो आधी प्लस आधी एक हो जाएगी, ठीक है। तो y की पावर एक मतलब नौ, तो y की पावर कितनी हो गई, नौ हो गई। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? इस चीज़ को ठीक से देखना, इस चीज़ को। अगर बेस हमारा सेम होता है तो पावर ऐड होती है, तो one by two plus one by two कितना हो जाएगा, वन ही बचेगा, क्योंकि टू से टू कट जाएगा। तो y की वैल्यू नौ हो गई, एक्स वैल्यू छः हो गई। उसने क्या पूछा है, x square plus y square, तो एक्स स्क्वायर कितना हो गया, छः का स्क्वायर छत्तीस, वाई का स्क्वायर नौ का स्क्वायर कितना हो गया, एट्टी वन, छः और एक कितना हो गया, सात, जिसके लास्ट में सात है वही हमारा आंसर है। तो ऑप्शन सी एक ऐसा है जिसके लास्ट में सात है, तो हमारा ऑप्शन कितना हो जाएगा, सी। चाहे दोनों को ऐड कर देना, वही चीज़ आएगी, ठीक है। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, बड़ा ही प्यारा सा क्वेश्चन दे रखा है। क्वेश्चन कह रहा है अगर x is equal to one upon में रूट टू प्लस वन दे रखा है तो x plus one की वैल्यू बताइए। बड़ा आसान सा क्वेश्चन है। पहले हम x को सॉल्व तो कर लें भाई, आसान कर सकते हैं ना हम इसे। तो अगर मैं इसको रैशनलाइजेशन करूँ तो क्या होगा, रूट टू माइनस का वन अपॉन में रूट टू का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर। ये तो आपको पता ही है ए माइनस बी का होल स्क्वायर आता है, है ना भाई। रूट टू माइनस वन ऊपर जाएगा, रूट टू माइनस वन नीचे आएगा, तो ए प्लस बी और ए माइनस बी बन जाएगा। तो इस वजह से क्या हो जाएगा, रूट टू प्लस वन मतलब root two minus root two का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर। बस समझ में आई नहीं आए दोबारा बता देता हूँ। ये वन अपॉन में रूट टू प्लस एक्स है, टू प्लस वन है, तो यहाँ रूट टू माइनस वन ऊपर जाएगा, रूट टू माइनस वन नीचे आएगा, तो ऊपर तो ये बन गया रूट टू माइनस वन, और आपको पता है a plus b a minus b a का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, तो इसलिए ये आ गया। रूट टू का स्क्वायर कितना होता है टू, और वन का स्क्वायर वन, तो टू माइनस वन गया नीचे तो वन आ गया, तो उसका तो कोई मतलब ही नहीं बनता। तो उसके वैल्यू क्या आ गई, रूट टू माइनस वन, तो क्या आएगा आपका रूट टू माइनस वन। तो एक्स वैल्यू तो मेरे को पता ही क्या मिल गई, रूट टू माइनस वन, और क्या दे रखा है प्लस वन दे रखा है, तो प्लस वन कर दो, इससे कट गया तो हमारे क्या बचा रूट टू, तो उस पूरे की वैल्यू क्या बनेगी रूट टू, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, बहुत ही आसान क्वेश्चन था ये, पेपर में आपको ऐसे ही अटपटे क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है, इसलिए मैं ये लेकर आया हूँ। चलिए करते हैं अगला क्वेश्चन।
चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन कह रहा है अगर पी की वैल्यू नौ है और क्यू की वैल्यू अगर रूट सत्रह है तो इसकी वैल्यू क्या होगी। देखो मैंने डाला क्वेश्चन है ताकि आप थोड़ा कैलकुलेटिव भी कर लो और थोड़ा आसान भी है। ऐसे आते हैं क्योंकि कुछ कुछ क्वेश्चन आपको आसान मिल जाते हैं। पी का स्क्वायर मतलब नौ का स्क्वायर नौ नाइन जे एट्टी वन, क्यू का स्क्वायर तो मुझे रूट सत्रह का स्क्वायर हो जाएगा, तो जिसका मतलब रूट सत्रह हो जाएगा, मतलब सत्रह हो जाएगा सॉरी। इसकी वैल्यू माइनस का वन बाई थ्री, इसे ऐसे छोड़ दो, ठीक है। अब आपको क्या करना है, एट्टी वन में से सत्रह माइनस करना है, कितना आएगा सिक्सटी फोर बचेगा, कितना आ गया सिक्सटी फोर, माइनस का one by three. Sixty four का मतलब क्या होता है चार की क्यूब, चार की क्यूब की value minus one by three, तीन से तीन कट गया तो क्या आ गया मेरा फोर की पावर माइनस वन बाई थ्री, जिसका मतलब क्या होता है वन अपॉन में फोर। जब भी पावर माइनस में होती है वो चीज़ अपॉन में आती है, ठीक है, बात समझ में आ गई ये, तो इसलिए हो जाएगा इसका option B one by four, ठीक है, आसान था। चलो आते हैं अगले पे। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन बड़ा प्यारा है। क्वेश्चन कह रहा है आपका, कह रहा है कि अगर x की power x is equal to ग्यारह दे रखा है तो x की पावर पाँच माइनस का ग्यारह एक्स की पावर चार प्लस ये माइनस है इसलिए मैंने प्लस कर दिया है क्योंकि वो एरर था क्वेश्चन में, बारह एक्स की क्यूब, ठीक है, माइनस का बारह एक्स स्क्वायर प्लस का बारह एक्स माइनस का वन का मान क्या होगा। देखो जीरो तो ऑप्शन में दे नहीं रखा तो आप इसका जीरो तो टिक कर नहीं सकते, हर जगह आप जीरो लगाते हो ना, ये नहीं। लेकिन इसकी एक टेक्निक हो सकती है। देखिए अगर आप पहले मैं इस क्वेश्चन को लिख देता हूँ और ठीक से लिखूंगा, क्या मैं इसे ऐसे नहीं लिख सकता, एक्स की पावर पाँच माइनस का ग्यारह एक्स की पावर चार माइनस का एक्स की पावर चार लिख सकता हूँ नहीं लिख सकता, ठीक है। इसी प्रकार से प्लस का ग्यारह एक्स क्यूब प्लस का एक एक्स क्यूब माइनस का ग्यारह एक्स स्क्वायर माइनस का एक एक्स स्क्वायर और प्लस का ग्यारह एक्स और प्लस का एक एक्स माइनस वन लिख सकता हूँ कि नहीं लिख सकता, इस क्वेश्चन को लिख सकता हूँ। अब मैं थोड़ा कलर चेंज कर लेता हूँ, हम्म, ये ठीक रहेगा। तो आप इन डायरेक्टली देखिए, इसमें से अगर मैं एक्स की पावर चार सेम ही हो गया ये तो, एक मिनट, हाँ ये कलर ठीक है। देखिए अगर मैं इन दोनों को देखूँ इक्वेशन को, तो क्या मैं एक्स की पावर चार कॉमन ले सकता हूँ? अगर मैंने कॉमन लिया तो क्या बचेगा मेरा एक्स माइनस ग्यारह, ठीक है। एक्स की वैल्यू मुझे पता है ग्यारह दे रखी है, तो ग्यारह माइनस ग्यारह क्या हो जाएगा जीरो, तो यहाँ तक तो आपका आ गया जीरो, समझ में आ गया। अब इसको लेते हैं, अगर मैं यहाँ पर एक्स क्यूब कॉमन ले लूँ, चाहे माइनस एक्स क्यूब ले लो चाहे प्लस एक्स क्यूब ले लो, कोई वो दिक्कत नहीं है। तो क्या बनेगा ये मेरा माइनस का एक्स प्लस का ग्यारह, तो एक्स की वैल्यू क्या दे रखी है ग्यारह दे रखी है, तब भी क्या बन जाएगा ये जीरो बन जाएगा। समझ में आ रही है बात? तो ये भी आपका क्या बन जाएगा जीरो। इसी प्रकार से ये जोड़ा भी आपका क्या बन जाएगा जीरो, और ये जोड़ा भी क्या बन जाएगा जीरो। ये सारे जोड़े आपके जीरो बन जाएंगे, बचेगा सिर्फ ये, क्योंकि इसका कोई जोड़ा नहीं बन रहा। तो एक्स वैल्यू कितनी है ग्यारह, ग्यारह में से वन गया कितना बचा दस, तो आपका हो जाएगा दस। ऑप्शन बी आपका एकदम करेक्ट आंसर है, ठीक है। ये पेपर में आ सकता है और आया भी है, काफ़ी बार आया, ठीक है, तो इसीलिए मैंने इसे डाल दिया है। चलो आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अच्छा था ना ये क्वेश्चन, चलो आते हैं अगले पे।
चलिए देखिए अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है अगर आपका पी क्यूब माइनस का की क्यू क्यू की cube P minus Q P plus Q का स्क्वायर माइनस का एक्स पी क्यू दे रखा है तो एक्स का मान क्या होगा? ये देखते बता दो कि इसका वन होगा, ठीक है। वन भी हो सकता है, माइनस वन भी हो सकता है, लेकिन वन ही होगा इसका आंसर, क्योंकि एक्स पी एक्स है ना, माइनस आगे दे रखा है। लेकिन हमें कैसे करना है देखते हैं। देखो पी माइनस क्यू की क्यूब तो आप क्यू तो पता ही है आपको, मतलब ए माइनस बी की क्यूब क्या होता है, A minus B, A square plus B square, ठीक है। अगर यहाँ प्लस है तो यहाँ पर माइनस है तो यहाँ प्लस हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस हो जाएगा, ये तो आपको पता ही है, ये तो मैंने बता दिया, ठीक है। समझ में नहीं आई होगी आपको बात, बता देता हूँ आपको एक बार ठीक से। देखो ये तो आप एकदम सेम उतार दो, ये आपने सेम उतार दिया। अब देखिए ए प्लस बी का स्क्वायर, ए का स्क्वायर जमा बी का स्क्वायर जमा two A B two P Q, बात समझ में आ रही है, और माइनस का एक्स बी को दे रखा है। अब आपको पता है यहाँ पर माइनस है तो यहाँ पर भी क्या आता है, माइनस आता है, तो दो में से क्या जाएगा, एक जाएगा, बात समझ में आ रही है। तभी क्या आएगा यहाँ पर, सॉरी यहाँ माइनस है तो यहाँ पर क्या आता है, प्लस आता है, ठीक है। यहाँ माइनस हो तो यहाँ पर भी माइनस आता है, जो P cube minus Q cube है, ठीक है। और अगर P cube plus Q cube हो, ठीक है, तो यहाँ प्लस है तो यहाँ पर भी क्या आएगा, प्लस, फिर यहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है। एक ही क्वेश्चन में हो तो साइन चेंज हो जाते हैं, अगर बराबर हो सामने तो अलग अलग हो जाते हैं। बात समझ में आ गई, आ गई हो गई होगी आपको। मैं आपको चीज़ समझा रहा हूँ, है तो बहुत आसान की चीज़, इसलिए मैंने आपको पहले बता दिया इसका आंसर वन होगा। तो अगर मैं एक्स की वैल्यू अगर वन रख देता हूँ तो भैया दो पी में से कितना चला गया, एक पी क्यू चले जाएगा, तो कितना बचेगा, एक पी क्यू बचेगा ना, सिर्फ क्या बचेगा, पी क्यू। और आपको पता है फॉर्मूला होता है किसका, पी की क्यूब माइनस क्यू क्यूब, मतलब ए माइनस बी, ए की क्यूब माइनस बी की क्यूब का फॉर्मूला होता है, तो आपका ये आंसर बन जाएगा, तो बनेगा इसका ऑप्शन ए। वो तो बस मैंने डाल दिया आपको समझाने के लिए, नहीं आया तो एक बार साफ साफ बताता हूँ, देख लो। देखिए देखिए क्वेश्चन को, आपको पता है ए माइनस बी की क्यूब क्या होता है, A minus B, A square plus B square minus A B होता है। तो माइनस तभी हो पाएगा यहाँ पर जब यहाँ पर मैं आराम से एक्स की वैल्यू एक रख दूँ, क्योंकि दो पी में दो पी क्यू में से एक पी क्यू आराम से चल जाएगा, तो क्या बचेगा, प्लस का पी क्यू हो जाएगा। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? तो प्लस यहाँ पर यही इसलिए मिल सकता है क्योंकि यहाँ माइनस है तो यहाँ पर मुझे प्लस चाहिए होगा, ठीक है। अगर इनकेस मैं यहाँ पर माइनस वन रखता तो माइनस माइनस क्या होता, प्लस वन हो जाता, तो एक पी क्यू और यहाँ पर क्या है दो पी क्यू, कितने हो जाते तीन पी क्यू, और तीन पी क्यू हमारा कोई आइडेंटिटी तो वैसे ही नहीं बनती, तो ये वैसे ही ऑप्शन गलत हो जाता है, इसलिए मैंने देखते इसका आंसर वन लगा दिया था, ठीक है। अगर पहली वाली चीज़ समझ में नहीं आई होगी तो आपको ये आपको समझ में आ जाएगी, ठीक है। और तब भी नहीं आई तो मुझे कमेंट कर देना। चलो आते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन कह रहा है अगर एक्स की वैल्यू, ठीक है, क्यूब रूट में, मतलब जो है क्यूब रूट है, एक्स स्क्वायर प्लस का ग्यारह और माइनस टू, रूट में सिर्फ ग्यारह है और एक्स स्क्वायर है, रूट मतलब माइनस टू नहीं है, तो इस वाली क्वेश्चन की वैल्यू क्या होगी? देखो कितना आसान क्वेश्चन है, बताता हूँ आपको। क्या मैं दो को उधर भेज दूँ तो क्या ये मेरा एक्स प्लस का दो इज इक्वल टू रूट में एक्स स्क्वायर प्लस का ग्यारह, मतलब रूट नहीं है, क्यूब रूट है डायरेक्टली, इसकी वैल्यू एक मिनट, इसकी वैल्यू वन बाई थ्री हो जाएगी, ये हो जाएगा। अब मुझे दोनों तरफ क्यूब करना पड़ेगा, तो क्या बनेगा मेरा, एक्स प्लस दो की क्यूब हो जाएगी और ये क्या बन जाएगा मेरा, रूट से हट के क्यूब रूट से हट के क्या बन जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस का ग्यारह बन जाएगा। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? अब मुझे पता है ए प्लस बी की होल क्यूब निकालना है, ए की क्यूब प्लस बी की क्यूब प्लस का three A B, three A B हो गया और ए प्लस बी, आपको पता ही ये होता है। बाकी ये चीज़ तो यहाँ रख दो, कोई दिक्कत नहीं है। ये तो आपका बन गया छः, तो ये हो जाएगा सिक्स एक्स स्क्वायर, क्योंकि इससे मल्टीप्लाई हुआ सिक्स एक्स स्क्वायर, और ये इससे करेंगे तो कितना आएगा प्लस का बारह एक्स। बात समझ में आ रही है? और ये आपका एक्स क्यूब प्लस का एट तो आपका चल ही रहा है, कोई दिक्कत तो नहीं है। और ये क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस का ग्यारह। अब आप आठ को यहाँ भेज दीजिए तो कितना हो गया, ग्यारह में से आठ के कितना बचा मेरा, तीन बचेगा। इसको यहाँ भेज दोगे तो क्या आ गया मेरे यहाँ एक्स क्यूब बचेगा, सिक्स एक्स स्क्वायर में से एक एक्स स्क्वायर गया तो कितना बचा, प्लस का पाँच एक्स स्क्वायर बच गया, और प्लस का बारह आपका दे रखा है बारह एक्स। तो इसी चीज़ की शायद मुझे वैल्यू निकालनी थी, अगर देखा जाए तो इस चीज़ की वैल्यू निकालनी थी ना, तो इस चीज़ की वैल्यू बन जाएगी थ्री, तो उसका हो जाएगा ऑप्शन बी थ्री आपका एकदम करेक्ट आंसर है। देखने में थोड़ा टफ लग रहा था लेकिन था आसान, ठीक है। चलो आते हैं अगले क्वेश्चन पे। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कह रहा है अगर एक्स की वैल्यू आपकी रूट थ्री माइनस का वन अपॉन रूट थ्री हो, वाई की वैल्यू क्या देखिए रूट थ्री प्लस का वन अपॉन रूट थ्री हो, तो आपको ये वैल्यू निकालनी है एक्स स्क्वायर अपॉन में वाई प्लस का वाई स्क्वायर अपॉन में एक्स। देखो अगर मैं सॉल्व करूँ ऊपर आ जाएगा तो क्या बन जाएगा एक्स क्यूब, इसको यहाँ भेजेंगे कितना आ गया ये मेरा वाई क्यूब और अपॉन में क्या आ गया एक्स वाई। इसका मतलब अगर मैं एक्स क्यूब और वाई क्यूब की वैल्यू अगर रख देता हूँ तो मेरा आंसर आ जाएगा, नीचे एक्स वाई की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो पहले आप क्या करें एक्स प्लस वाई कर दें, ये क्यूब के लिए पहले मुझे एक्स प्लस वाई चाहिए ना, तो एक्स प्लस वाई करोगे तो कितना आएगा रूट थ्री रूट थ्री और ये तो वैल्यू कट जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो कितना होगा मेरा टू रूट थ्री आपका बन जाएगा। पहले क्वेश्चन तो आप इसे मान लो, ठीक है। दूसरा क्या करना मुझे एक्स वाई, जब मैं एक्स वाई करूँगा तो उसका मतलब क्या है इनकी आपस में मल्टीप्लाई होगी। थोड़ा साफ कर देता हूँ, ये जो वैल्यू है इनकी आपस में मल्टीप्लाई होगी, तो ये मुझे पता है ए प्लस बी और ए माइनस बी दे रखा है, तो ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, तो रूट थ्री का square three minus one by three, ठीक है। एलसीएम लेंगे कितना आएगा मेरा एट बाई थ्री, तो उसकी वैल्यू तो एट बाई थ्री मुझे मिल गई, नीचे वाली की वैल्यू क्या होगी एट बाई थ्री, ठीक है, रख देता हूँ। ऊपर वाले की वैल्यू चाहिए तो ऊपर वाले क्या करना पड़ेगा, अगर मैं दोनों तरफ क्यूब कर दूँ, समझ में आ रहा है, तो मेरा क्या बन जाएगा ए प्लस बी का होल क्यूब बन जाएगा। करके देखो उसकी वैल्यू क्या होती है, ए की क्यूब प्लस बी की क्यूब प्लस का three A B three X Y A plus B मतलब एक्स प्लस वाई। दो की क्यूब करेंगे तो कितना आता है आठ, और रूट तीन की क्यूब करेंगे तो कितना आएगा तीन रूट तीन, ठीक है। एक चीज़ तरीके से बता रहा हूँ एकदम। तो कितना हो गया eight three twenty four, root three तो आपका ये बन जाएगा। अब यहाँ थ्री का थ्री है, क्या मैंने एक्स वाई की वैल्यू भी निकाली तो है एट बाई थ्री, रख दो, तीन से तीन कट जाएगा। एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितनी थी टू रूट थ्री थी ना पहले पहली क्वेश्चन के हिसाब से, ये आप रख दो, तो क्या आ गया ये X cube plus Y cube.
अब ये तो हमारा आठ आ गया, ये हो गया आठ दूनी सोलह रूट तीन, कितना आ गया सोलह रूट तीन, और ये कितना है मेरा चौबीस रूट तीन। भाई चौबीस सिक्कों में से अगर सोलह सिक्के गए तो कितने बचे, आठ सिक्के बचे ना, वही चीज़ सिक्कों सिक्के मान ले करो तो कितना बन जाएगा मेरा एट रूट थ्री। तो मेरा x cube plus y cube की वैल्यू क्या आ गई मेरी एट रूट थ्री। वही वैल्यू रख दो यहाँ पर, क्या आ जाएगा एट रूट थ्री रख दो। अब इसी चीज़ को सॉल्व करना है तो ये नीचे है तो ये कहाँ आ जाएगा, ऊपर आ जाएगा, तो कितना हो गया मेरा, और ये आठ से आठ कट जाएगा तो कितना बचेगा थ्री रूट थ्री बचेगा। तो ये बिल्कुल आसान था। ये मैंने जो है ज़्यादा कैलकुलेटिव नहीं बताया, मतलब ये जो है आराम से सॉल्व कर दिया क्योंकि मुझे पता है इतनी कैलकुलेशन तो आप जानते हो, ऊपर नीचे एलसीएम वेलसीएम लेना तो आप जानते हो। तो उसका हो जाएगा option B three root three. बात समझ में आई कि नहीं आई? अगर थोड़ा साफ सफाई नहीं है तो बता देना, अगली बार से मैं थोड़ा साफ सफाई से करा दूंगा। बट क्या करें, थोड़ा बेसिक लेके चलना पड़ता है, समझाना पड़ता है, इसलिए। चलो आते हैं इसके वीडियो के सेकंड लास्ट क्वेश्चन पे। चलिए देखिए इस वीडियो का सेकंड लास्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है अगर x plus Y की वैल्यू अगर चार है तो टू अपॉन में x माइनस टू प्लस का टू अपॉन है y माइनस टू की वैल्यू क्या होगी। देखो ये वही चीज़ है, हम वैल्यू रख सकते हैं। अगर मैं x की वैल्यू दो रख दूँ और y की वैल्यू भी दो रख दूँ तो कंडीशन सेटिस्फाइड हो रही है चार के बराबर, सेटिस्फाइड हो रही है कि नहीं हो रही है? तो इसमें रख दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो क्या बन जाएगा टू अपॉन में कितना हो जाएगा टू माइनस टू, जिसका मतलब क्या है जीरो। इसको ही वही रखेंगे तो टू अपॉन में टू माइनस टू कितना हो जाएगा जीरो, तो इसका जीरो प्लस जीरो क्या हो जाएगा जीरो, तो उसका हो जाएगा ऑप्शन बी जीरो। पहले तो आपका ये टेक्निक होगी, लेकिन फिर भी भाई अगर जैसे इस तरीके से नहीं करना है, थोड़ा साफ तरीके से करना है, तो मैं बताता हूँ आपको कैसे करना पड़ेगा इसे साफ तरीके से करने के लिए। देखिए कैसे करेंगे इसे। देखो अगर मेरा x plus y is equal to four है, क्या मैं इसे दो प्लस दो नहीं कह सकता? कह सकता हूँ। इसको यहाँ भेज दो तो कितना हो जाएगा मेरा x minus y, x minus two sorry, इसको यहाँ भेज दोगे तो कितना आएगा टू माइनस का वाई। अगर माइनस कॉमन ले ली जाए तो कितना हो जाएगा वाई माइनस टू हो जाएगा, कोई दिक्कत तो नहीं है। ये एक्स माइनस टू की वैल्यू हो गई। अब कोई दिक्कत नहीं है, अब इसमें क्वेश्चन रख दो, कोई दिक्कत नहीं है। देखो ये तो आपको वही है टू अपॉन में वाई माइनस टू तो दे रखा है, इसको हम क्या कर सकते हैं टू अपॉन में एक्स माइनस टू को मैं माइनस का वाई माइनस टू कह सकता हूँ, तो माइनस का वाई माइनस टू। एक चीज़ प्लस में है एक चीज़ माइनस में है, दोनों इकट्ठे क्या हो जाएंगी आपस में जीरो, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन बी जीरो। करके देख लेना, आसान है। चलो करते हैं इस वीडियो का एंड एक क्वेश्चन और करवा के। चलिए देखिए इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन बड़ा प्यारा है, कह रहा है कि x value root two plus का वन अपॉन में रूट टू माइनस का वन दे रखा है, तो एक्स की पावर पाँच, एक्स की पावर चार, एक्स का स्क्वायर प्लस एक्स अपॉन में एक्स क्यूब की वैल्यू क्या होगी। देखो मैंने चीज़ बताई थी, पहले से सॉल्व कर लो। अगर मैं सब में से एक्स क्यूब कॉमन ले लूँ, ठीक है, यहाँ पर एक्स क्यूब कॉमन आ जाए, एक मिनट साफ करता हूँ क्या हो रहा है <laughs> एक मिनट, अगर मैंने एक्स क्यूब कॉमन ले लिया, कोई नहीं, वो स्क्रीन टच नहीं करती, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर क्या आ गया, एक्स स्क्वायर आ जाएगा, प्लस का एक्स हो जाएगा, प्लस का वन अपॉन एक्स हो जाएगा और प्लस का वन अपॉन एक्स स्क्वायर आ जाएगा। नीचे वाला मुझे पता है एक्स क्यूब कट जाएगा, दिख रहा होगा आपको, कोई नहीं, लास्ट क्वेश्चन है, देख लो, टाइम दे लो। तो मुझे पता है यहाँ पर क्या आ गया, x square plus one upon x square का जोड़ा मिल गया और x plus one upon x का जोड़ा मिल गया। इसका मतलब मुझे एक्स और वन वन अपॉन एक्स निकालना पड़ेगा, तो निकालते हैं इसको। देखिए अगर मैं सॉल्व करूँ उसे तो मुझे पता है एक्स वैल्यू क्या होगी, ये ऊपर जाकर रैशनलाइजेशन होके तो कितना बनेगा, रूट टू प्लस वन का होल स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि नीचे क्या हो जाएगा रूट टू माइनस वन, मतलब रूट टू का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर जो प्रीवियस क्वेश्चन किया था तो वन हो जाएगा, इसी कोई वैल्यू नहीं है। ए प्लस बी का स्क्वायर करेंगे तो ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर जमा two A B, two root two आपको मिलेगा, तो कितना बनेगा थ्री प्लस का टू रूट टू, ये आपको एक्स की वैल्यू मिल जाएगी, ये आपकी एक्स वैल्यू मिल जाएगी। अगर मुझे वन अपॉन एक्स करना है तो वन अपॉन एक्स करने के लिए क्या करना पड़ेगा, ये क्या बन जाएगा थ्री माइनस का टू रूट टू। पता ही है ना आपको, ये वन अपॉन में हो जाएगा, फिर उसके रैशनलाइजेशन करेंगे तो घुमा फिरा के यही आएगा, ठीक है। बात समझ में आ रही है, करके देख लेना, ये आपका काम है, दोनों जो है करके देखना। अब आपको पता है करना कैसे है, इसकी वैल्यू आप रखोगे तो x plus one upon x, ये तो कट गया, कितना आ गया थ्री प्लस थ्री कितना हो जाएगा मेरा सिक्स, तो इसका वैल्यू तो सिक्स आ गई। और किसी भी चीज़ का स्क्वायर निकालने के लिए इसका स्क्वायर करके माइनस टू करना पड़ता है, तो छः का स्क्वायर करके क्या करो माइनस टू कर दो, छः का स्क्वायर कितना हो गया छत्तीस, छत्तीस में दो गया कितना बचा चौंतीस, तो चौंतीस का मल्टीप्लाई किससे करोगे छः से, ठीक है। और सॉरी एक मिनट, ये मल्टीप्लाई नहीं है, ये प्लस है, यहाँ चीज़ ध्यान में देना भूल गया, ये क्या है प्लस है, तो चौंतीस प्लस छः कितना हो गया मेरा चालीस हो जाएगा, तो उसका आंसर होगा ऑप्शन ए चालीस, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है, वो थोड़ी जगह नहीं बची ना उस चक्कर में थोड़ी कैलकुलेशन की, आप मैंने बताया ना, देख लिया करो, ठीक है। तो इसी के साथ करते हैं वीडियो का एंड, ठीक है, क्योंकि यार तबीयत थोड़ी आज ख़राब सी हो रही थी, बारिश वारिश का मौसम हो रहा था इस वजह से। यहाँ तो बारिश हो रही है, आपके यहाँ हो रही है कि नहीं हो रही, कमेंट कर देना। चलो मिलते हैं अगली वीडियो पे, टिल देन बाय बाय। अब मैं थोड़े और क्वेश्चन कराऊंगा लेवल वाले, और फिर एक और वीडियो निकलेगी जिसमें और लेवल वाले, फिर आपका अलजेब्रा पूरा खत्म हो जाएगा, आप पूरे प्रिपेयर हो जाओगे। एक बार इस क्वेश्चन को अच्छी तरह करना, मैंने बताया ना क्वेश्चन पे फोकस मत करो, फोकस करो कि उसे कैसे करना है, बस इन टेक्निक को देखा करो और अगले क्वेश्चनों पे लगाया करो, तभी आपका क्वेश्चन सॉल्व होगा और पेपर निकलेगा। चलो मिलते हैं अगली वीडियो में, टिल देन बाय बाय।